जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 21 सितंबर और 22 सितंबर 2021 के तुला राशि फल के बारे में। तुला राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रह नक्षत्रों की स्थिति क्या होगी, किस तरह के परिवर्तन आपको अपनी दिनचर्या में देखने को मिलेंगे, जानेंगे सब कुछ विस्तार से। तो आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटा सा निवेदन है, चैनल पर अगर आप आज पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय-समय पर सभी जानकारियाँ मिलती रहेंगी। तो चलिए इन दो दिनों के तिथि नक्षत्रों की बात कर लेते हैं। 21 सितंबर का जो दिन है ये मंगलवार का दिन है और कृष्ण पक्ष की प्रतिपदा तिथि है। इस दिन उत्तर भाद्रपद नक्षत्र रहेगा, गण नाम का योग बनेगा। चंद्रमा की स्थिति मीन राशि में है, जहां चंद्रमा पीड़ित नहीं है, ये गुरु की राशि है, गुरु की राशि में चंद्रमा बैठे हैं। सूर्य कन्या राशि में ही है, त्रिग्रही योग बना रहे हैं उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र में, और इस दिन सर्वार्थ सिद्धि योग रहेगा पूरे दिन। अभिजीत मुहूर्त है इस दिन का सुबह ग्यारह बजकर पचास मिनट से दोपहर बारह बजकर अड़तीस मिनट तक। अब 22 सितंबर, तो ये दिन बुधवार का दिन है, कृष्ण पक्ष की द्वितीय तिथि है, रेवती नक्षत्र रहेगा और धृति वृद्धि नाम का योग बनेगा। चंद्रमा मीन राशि में ही रहेंगे, सूर्य कन्या राशि उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र में है। इस दिन कोई अभिजीत मुहूर्त नहीं है। तो ये हो गई ग्रह नक्षत्रों की स्थिति और ये राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है। चंद्रमा की स्थिति के अनुसार ही हमारी जो दिनचर्या है उसमें परिवर्तन देखने को मिलते हैं। अब तुला राशि के लोगों के लिए चंद्रमा छठे भाव में बैठे हैं। छठा भाव जो होता है ये रोग, ऋण, शत्रु, प्रतियोगिता, इन सभी चीज़ों का भाव कहा जाता है। तो पहले 21 सितंबर की बात कर लेते हैं। 21 सितंबर का दिन आपके लिए कैसा रहेगा? ये दिन आप ज़्यादातर समय ऐसे कामों को करने में बिताएंगे जो आपको पसंद है, या दूसरे शब्दों में कह सकते हैं आप अपने शौक पूरा करना चाहेंगे, उन कामों को करने में वक्त बिताएंगे जिनमें आपको सबसे ज़्यादा मज़ा आता है। अब धार्मिक कार्यक्रमों का हिस्सा भी इस दिन आप बन सकते हैं। धर्म कर्म में आपकी रुचि बढ़ेगी, आपका मन बड़ा आज शांत रहेगा, जिसे मानसिक शांति आज आपके मन में रहेगी। और जब मन संतुष्ट होता है, मानसिक शांति मन में होती है, तो ये दिन आपके लिए सबसे उत्तम दिन कहा जाता है। क्योंकि हमारी जो जब हमें काम से संतुष्टि नहीं होती, हमारी शांति नहीं होती मन में, तभी हम विचलित होते हैं, भाग दौड़ लगाते हैं। लेकिन अगर मन में शांति है तो आप आराम से बैठेंगे और अपने अच्छे समय का, अपने परिवार का, अपने काम का, सभी का लुत्फ उठा सकेंगे। पारिवारिक सदस्यों के साथ हर मतभेद को ख़त्म करना चाहेंगे अगर कोई चल रहे थे तो अपने उद्देश्यों की पूर्ति बड़ी आसानी से कर सकेंगे। आज अपने घर परिवार में अपने प्रिय को, अपनी माता को, सबको पर्याप्त समय दे पाएंगे।
आप कामयाबी भी हासिल करेंगे। एक एक करके महत्वपूर्ण कदम उठाने की ज़रूरत है, जो आपने उठाया भी है और ये समय आपका होगा। आपके लिए ऐसे काम आज बड़ी संतुष्टि देने वाले होंगे जो आप अपने दिल से करने वाले हैं। कोई रिश्तेदार अचानक से आपके घर आ सकता है, उसकी वजह से कुछ योजनाएं ज़रूर गड़बड़ा सकती हैं। यानी आपने आज प्लानिंग की थी किसी काम की या किसी और चीज़ की, और किसी रिश्तेदार के आने से वो प्लानिंग आपकी रखी की रखी रह जाए तो वो थोड़ी योजनाएं गड़बड़ा सकती हैं। उन चीज़ों को आपको हैंडल करना होगा। जो व्यापारी हैं इस राशि के, व्यापारियों के लिए आज अच्छा दिन रहने वाला है। आपके ऑफिस में आपका मन लगेगा, आज अपने काम से खुश होंगे। मन में आज आपके बड़ी संतुष्टि की भावना होगी। बेकार की चीज़ें सोचने की बजाय आज आप जो आपके पास है उस चीज़ के लिए भगवान का शुक्रिया करेंगे। धन संपत्ति के लिए अच्छा दिन है। वैवाहिक जीवन ठीक-ठाक रहेगा और स्वास्थ्य स्वास्थ्य भी आज आपका अच्छा होगा। स्वास्थ्य संबंधी भी परेशानियां ऐसी कुछ दिखाई नहीं दे रही हैं। इस दिन सर्वार्थ सिद्धि योग बना हुआ है और ये सर्वार्थ सिद्धि योग आपके लिए उत्तम रहने वाला है। अब बात करते हैं 22 सितंबर के बारे में। तो 22 सितंबर का दिन शाम का समय किसी समारोह में सम्मिलित होने का रह सकता है और इस दिन किसी समारोह में जाना आपके किसी महत्वपूर्ण उद्देश्य की पूर्ति भी करा सकता है। शायद कोई महत्वपूर्ण सौदा पक्का हो जाए, उसके बाद समारोह में जाएं, उसके बाद चीज़ों को एंजॉय करने का और अच्छा मज़ा आएगा। या फिर किसी परियोजना को अंतिम रूप मिले आज, या किसी खास व्यक्ति से आज आपकी मुलाकात हो। स्थिति चाहे कुछ भी हो, लेकिन ये जो आपका खुद पर अपना विश्वास है ये बड़ा काम का रहेगा, जो आपके उद्देश्यों की पूर्ति के लिए सबसे अहम रोल निभाता है। करियर की दृष्टि से ये दिन कैसा होगा? तो आप अगर नौकरी करते हैं और वहाँ आप किसी नई योजना को लागू करने जा रहे थे तो उसमें परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। अपने साथियों के, अपने कलीग्स की शिकायत बिल्कुल ना करें, उनकी खिलाफत बिल्कुल ना करें, तभी ये खामियाजा आपको भुगतना पड़ सकता है। आपके लिए समय की मांग ये है कि आपको अपना काम करवाने के लिए अपने दृष्टिकोण को बदलना पड़ेगा। लोगों से मीठी बातों के ज़रिए बातें आप करें तो अच्छा रहेगा। अपने प्रयासों में सफलता पाने के लिए मेहनत तो आप करते हैं, लेकिन मेहनत के साथ साथ बुद्धि से काम लें, सकारात्मक परिणाम ज़रूर मिलेंगे। कुछ काम ऐसे होते हैं जो मेहनत से ना होकर आपकी वाणी से बन जाते हैं और कुछ में मेहनत ज़्यादा करनी होती है। आधे काम तो वाणी बना देती है जब आपकी वाणी सौम्य होती है। तुला राशि के जातक बड़े अच्छे होते हैं बैलेंस करने में किसी भी चीज़ को, अपनी बातों में लोगों को उलझाने में, अपनी बातों से काम निकलवाने में। तो इसी कला का आज आपको प्रदर्शन करना है, यही कला आज आपके काम आने वाली है।
जो व्यवसायी लोग हैं आज वो काफ़ी व्यस्त रहेंगे। आज कामकाज ज़्यादा रह सकता है और इस राशि के कुछ लोग आज कुछ नए काम करने की योजना बना सकते हैं। हालांकि काम अभी ना करें, अभी श्राद्ध चल रहे हैं तो आप अमावस्या के बाद नवरात्र में शुरू कर सकते हैं। इसलिए अपनी क्षमता को बढ़ाने के लिए आप कुछ कार्य ज़रूर करते रहें। रूपरेखा पूरी तरह से बना कर रखें सारी चीज़ें। नए विचार आपके मन में बहुत आएंगे, कमाई करने के, आय के साधन बढ़ाने के, इस तरह के विचार आज आपके मन में भरपूर रहने वाले हैं। अगर आप किसी के साथ साझेदारी में काम करते हैं और उस में आपको कुछ परेशानी चल रही थी तो आज आपको उन चीज़ों को सॉर्ट आउट करना होगा, परेशानी को दूर करने की कोशिश करनी होगी। और अगर किसी के साथ आप जुड़ने वाले हैं तो आप उसके रिकॉर्ड को अच्छी तरह से जान लें पहले, आंख मूंद कर विश्वास न करें, उनके बारे में पहले सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। अब करते हैं आपके इस दिन के स्वास्थ्य की बात। तो स्वास्थ्य आपका ठीक रहेगा, मूड और दिमाग दोनों शांत रहेंगे। छोटी मोटी परेशानियां होती हैं, उनसे घबराना नहीं है, चिंता ना करें, बड़े ध्यान लगाकर कार्य करेंगे, सकारात्मक परिणाम मिलेंगे और सकारात्मक परिणामों से खुशी भी मिलेगी। लव लाइफ की और दाम्पत्य जीवन की बात करें तो आज आपके लिए अच्छे लम्हे हैं घर परिवार के साथ बिताने के लिए। दाम्पत्य जीवन अच्छा होगा, प्रेम जीवन अच्छा होगा, आप कुछ यादगार लम्हे बिता पाएंगे, अच्छा समय रहेगा। विद्यार्थियों के लिए भी ये दोनों ही दिन अनुकूल रहने वाले हैं। दोनों दिनों में आपकी मेहनत रंग लाएगी। प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे लोगों के लिए आज किसी का साथ मिलेगा, उनके सपोर्ट से आप कुछ ज़्यादा अच्छे से अपने किसी सब्जेक्ट पर अच्छी पकड़ बना पाएंगे, तो उनके लिए भी अच्छा है। श्राद्ध पक्ष चल रहे हैं, अपने पितरों के निमित्त तर्पण जरूर करें। जो दूसरा श्राद्ध और तीसरा श्राद्ध है ये, तो इनमें ज़रूर उनका आशीर्वाद प्राप्त करें, उनकी कृपा से आपके सभी अधूरे काम बनेंगे। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।